हेलो फ्रेंड, स्वागत है मारे इस नई YouTube चैनल कॉल नदीम टेक पे दोस्तों आप सभी को मालूम होगा कि Xiaomi launch करता रहता है अपने नए नए स्मार्टफोन को यहाँ पे Xiaomi ने launch किया Redmi Note 7 को चाइना में जहाँ पे 8 मिनट में 1 लाग फोन Xiaomi ने बेज दिये है 24 जैनवरी को इंडिया में launch होने वाला है Redmi Note 7 वीडियो को आगे देखते रहे हैं आज हम बात करने वाले हैं Xiaomi Redmi Note 7 के कुछ खास features और specification के बारे में तो वीडियो को start करते हैं Let's begin दोस्तों सबसे पहले आपको बता दे कि यहाँ पे Redmi सब ब्रैंड हो चुका है Xiaomi का जो की अपने लोगों में Redmi by Xiaomi लिख के आता है दोस्तों सबसे पहले बात कर लें यहाँ पे Redmi Note 7 के specification के बारे में तो यहाँ पे बात करते हैं डिस्पले के बारे में तो डिस्पले है Redmi Note 7 का 6.3 इंच फुल HD डिस्पले जो की वाटर ड्रॉप नॉच के साथ में आता है जिसका expect ratio है 19.5 इस्टू 9 और 2.5 डी ग्लास के साथ में आपको देखने को मिलेगा दोस्तो यहाँ पे Xiaomi Redmi Note 7 में आपको 4000 mAh की बैटरी देखने वाली है और Quick Charge 4.0 का भी support आपको मिल जाता है दोस्तो यहाँ पे Redmi Note 7 में आपको USB Type-C का port दिया गया है जिसमें आपको processor मिल जाता है Snapdragon का 660 processor मिल जाता है जो 14 nanometer technology पे काम करता है दोस्तो सबसे highlighting feature है यहाँ पे Redmi Note 7 के camera का जहाँ पे 48MP primary rear facing camera आपको मिल जाता है और plus 5MP secondary camera आपको देखने को मिल जाता है दोस्तो यहाँ पे 48MP का camera जो है वो Samsung के G1 sensor के साथ में आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे 6P lens का support भी आपको Redmi Note 7 में दिया जाएगा दोस्तो यहाँ पे जो आपको secondary camera देखने को मिलता है वो 5MP का मिलता है जो की aperture 1.8K साथ में आपको देखने को मिलेगा दोस्तो यहाँ पे Xiaomi ने 13MP का front camera दिया गया है जिसको आप selfie camera भी बोल सकते हैं दोस्तो यहाँ पे Xiaomi Redmi Note 7 में Corning Gorilla Glass 5 का protection layer दिया गया है जो की आपको एक मजबूत protection प्रवाइड करता है दोस्तो यहाँ पे खास चीज निकल के आती है जो Xiaomi क्लेम करता है कि यह phone जो Redmi Note 7 है वो water resistant phone है लेकिन यहाँ पे कोई भी certification इसे नहीं दिया जा रहा है दोस्तो यहाँ पे अगर बात कर लेते हैं डिजाइन की Xiaomi Redmi Note 7 की तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है back panel में glass और gradient color के साथ जो की आपको एक अच्छा look provide करता है दोस्तो यहाँ पे Xiaomi एक और phone launch करने वाला है वो है Redmi Note 7 Pro को जहाँ पे 48MP का camera आपको देखने को मिल जाएगा जो की Sony IMX 586 sensor के साथ में आएगा दोस्तो यहाँ पे सबसे कमाल बात यह होने वाली है कि Xiaomi जो भी अपने नए smartphone launch करता है अपने specification के साथ उसकी pricing बहुत ही killer रखता है और बहुत ही कमाल रखता है तो यहाँ पे Redmi Note 7 launch किया है चाइना में जहां कि उसकी variant की price है 3GB RAM 32GB internal की 999 you on 4GB RAM 64GB internal की 1199 you on और 6GB और 64GB की 1399 you on अगर हम इंडिया में compare करें इस pricing की इस variant की तो यहाँ पे Redmi Note 7 launch कर सकता है अपना 3GB RAM 32GB variant 10,400 या 10,500 में अगर आप बात कर लेते हैं 4GB और 64GB variant की तो यहाँ पे वो launch कर सकता है 12,500 में और यहाँ पे अगर बात करते हैं 6GB RAM और 64GB variant की तो वो launch कर सकता है 14,500 या 15,000 के बीच में तो बस आज के लिए इतना ही पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद उमीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगी वीडियो कंटेंट पसंद आया है तो प्लीज लाइक करें कोई भी सवाल या सुझाओ आपके मन में हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिकें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले हम आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहेंगे तब तक के लिए अपना ख्याल रखें जय हिंद